नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। आज सेहतमंद नुस्खे में बात करेंगे लाजवंती की। ये एक हर्ब है जो छूने से सिकुड़ जाती है, इसीलिए इसे छुई-मुई का पौधा भी कहते हैं। ये लाजवंती का पौधा है गुणों का खजाना। इसमें इतने पोषक तत्व होते हैं कि आयुर्वेद में इसे एक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है।
लाजवंती एक, इसका एक पौधा होता है जो तकरीबन सात आठ फीट का होता है और इसमें बारीक बारीक बीज होते हैं जिसको लाजवंती के बीज कहा जाता है। ये थोड़ी लालिमा लिए हुए होते हैं, सुर्खी माइल होते हैं और बीच में से थोड़े फटे हुए होते हैं लाजवंती के बीज। ये सेहत के एतबार से कई नुस्ख़ों में काम आते हैं। लाजवंती समझ लीजिए कि लाजवंती एक ऐसे बीज हैं जो अगर एक गिलास पानी में अगर आप एक दो चम्मच डाल दें तो ये सारा पानी जमा देते हैं, यानी एक जगह कर देते हैं, सारा पानी पी जाते हैं। लाजवंती अगर किसी नहर में डाल दी जाए तो नहर का पानी जम जाएगा। लाजवंती अगर दरिया में डाल दिया जाए उसकी ज़रूरत के मुताबिक तो दरिया जम जाएगा। ये दूध में अगर डाल दें तो दूध गाढ़ा होके जम जाएगा। ये मिजाज में मुतदिल होते हैं, यानी ना गर्म होते हैं ना ठंडे होते हैं। इसका मिजाज दरमियानी होता है, बीच का मिजाज होता है, ना गर्म ना ठंडा, हम इसे मुतदिल कहते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और कई तरह से लाजवंती को इस्तेमाल किया जा सकता है।
लाजवंती हमारे सेहत के लिए काफ़ी लाभदायक है। ये हमें कई परेशानियों, कई बीमारियों से बचाता है, जैसे अस्थमा, दर्द, इनफर्टिलिटी। तो चलिए जानिए हमारे साथ lajwanti ke fayde. लाजवंती का इस्तेमाल घाव भरने के लिए किया जाता है। इसके पत्ते को पीसकर उसके रस को घाव पर लगाने से वो जल्दी भर जाते हैं। लाजवंती का इस्तेमाल अगर बवासीर से पीड़ित व्यक्ति करे तो उन्हें आराम मिल सकता है। लाजवंती को अल्सर की बीमारी में भी इस्तेमाल किया जाता है। डायरिया से पीड़ित व्यक्ति अगर लाजवंती का सेवन करे तो उसे डायरिया से राहत मिल सकती है। डायबिटीज से पीड़ित व्यक्ति को ये औषधि के रूप में दी जाती है। डायबिटीज से पीड़ित व्यक्ति इसके पत्तों के रस का सेवन करे तो उन्हें लाभ मिल सकता है।
अगर किसी को गले में खराश हो या उन्हें खांसी हो तो लाजवंती के पत्तों को पीसकर गले पर लगाने से खराश में राहत मिलती है। पेशाब में जलन की समस्या में भी लाजवंती का इस्तेमाल किया जाता है। कब्ज की परेशानी को भी ये दूर करता है। इसके सेवन से हड्डियां भी मजबूत होती हैं। पीलिया से ग्रसित रोगियों के लिए भी लाजवंती फायदेमंद है। अगर आप नींद न आने की समस्या से परेशान हैं तो लाजवंती का ये पौधा आपकी समस्या को दूर कर सकता है। दरअसल इसमें एंटी एंजाइटी और एंटी डिप्रेसेंट प्रभाव पाए जाते हैं जो चिंता और अवसाद को कम कर मन को शांत रख सकते हैं। चिंता और अवसाद की स्थिति में ठीक से नींद नहीं आती, ऐसे में इस समस्या से राहत मिलने पर बेहतर नींद आ सकती है। लाजवंती का कई तरीके से सेवन किया जाता है। इसके पत्तों और जड़ों का रस बनाकर आप उसका सेवन कर सकते हैं। लाजवंती की कैप्सूल भी आती हैं जो डॉक्टर की सलाह के बाद आप ले सकते हैं। साथ ही साथ इसके पत्तों का पेस्ट बनाकर अगर घाव पर लगाए तो घाव जल्द भर जाते हैं। लेकिन लाजवंती का इस्तेमाल करने से पहले ये ज़रूर जानें कि आखिर कितनी मात्रा में आप इसका इस्तेमाल करें, नहीं तो ये फायदे के साथ साथ आपको नुकसान भी कर सकती है। कुछ लोगों को लाजवंती के इस्तेमाल से त्वचा में जलन महसूस हो सकती है। ऐसे में अगर आप इसके पेस्ट को त्वचा में लगाने का सोच रहे हैं तो पहले पैच टेस्ट जरूर करें। इसके बीज का इस्तेमाल बालों के झड़ने का कारण बन सकता है। वहीं वो महिलाएं जो गर्भवती हैं, गर्भावस्था के दौरान या बच्चे के लिए इसे लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। अगर कोई किसी बीमारी के लिए दवाई ले रहा है तो इसके सप्लीमेंट को अपने आहार में शामिल करने से पहले डॉक्टर से एक बार ज़रूर बात कर लें। अब बारी है एक घरेलू नुस्खे की। वो लोग जिनके शरीर में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ गया है वो इस नुस्खे को अपना सकते हैं। दरअसल हमारे खून और यूरिन में जो वेस्ट मटेरियल होता है वही क्रिएटिनिन कहलाता है। दरअसल किडनी क्रिएटिनिन को ब्लड से निकालती है और वेस्ट प्रोडक्ट को यूरिन के माध्यम से शरीर से बाहर निकालने में सहायता करती है, लेकिन कई बार ये बढ़ जाता है जिससे कई समस्याएं हो सकती हैं। इसीलिए क्रिएटिनिन लेवल को कंट्रोल में रखना बेहद ज़रूरी है और इसे कंट्रोल में कैसे रखें उसके लिए एक घरेलू नुस्खा है जो बता रहे हैं Hakim Suleman Khan साहब।
अगर किसी को ये परेशानी है कि उसकी पेशाब की नाली में ज़ख़म हो गए हैं, इन्फेक्शन हो गया है, या किसी को पेशाब की नाली में ज़ख़म, इन्फेक्शन या क्रेटिनाइन, यानी हमारे गुर्दे यानी किडनीज़ में अगर क्रेटिनाइन बढ़ जाता है, यानी वो मादा जो खून को साफ़ करने का एक तरीका है, जब ये गंदगी, किडनी की गंदगी, किडनी की आलूदगी या क्रिएटिनिन बढ़ना जिसे कहते हैं, ये बढ़ने से हमें डायलिसिस कराना पड़ता है। तो डायलिसिस के मरीज़ भी यही नुस्खा, यानी फिर दोहरा देता हूँ, आधा चम्मच हल्की सी अलसी भुनी हुई, एक आधा चम्मच लाजवंती और एक या दो चुटकी नमक जैतून लेने से हमारी क्रिएटिनिन यानी किडनी की गंदगी, गुर्दों की आलूदगी को भी फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो आज हमने बात की लाजवंती की। लाजवंती क्या है, उसके फ़ायदे क्या है, नुकसान क्या है और कितनी मात्रा में आपको उसका सेवन करना है। आज इतना ही, जल्द आपसे मुलाकात होगी एक और हर्ब और एक और बीमारी की जानकारी के साथ। तब तक खुश रहें, तंदुरुस्त रहें।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।